Hello and welcome to Sports Fact, मैं हूं आपके साथ अभिषेक भारद्वाज। आईपीएल 2022 की शानदार मुकाबलों के बीच लगातार जिस तरीके से हर एक टीम पॉइंट्स टेबल में अपने पायदान को ऊपर बढ़ाने के लिए लगातार जद्दोजहद करते हुए मैदान पर जरूर दिखाई दे रही है, तो पूरे श्रृंखला के दौरान यानी आईपीएल के अब तक जितने मुकाबले हुए हैं कुल इकतीस मुकाबले हो चुके हैं और इस लिहाज से अगर देखा जाए तो बत्तीसवां मुकाबला पंजाब किंग्स बनाम दिल्ली कैपिटल्स के बीच होने वाला है। और मुकाबले से पहले जिस तरीके से पंजाब किंग्स के लिए और दिल्ली के लिए दोनों ही टीमों के लिए अलग-अलग स्तर पे कहीं ना कहीं मुसीबतों का सामना दोनों ही टीमों को करना पड़ा है। अब आपको बता दें कि पहले जिस तरीके से दिल्ली कैपिटल्स के खिलाड़ियों का लगातार कोविड पॉजिटिव होना, सपोर्टिंग स्टाफ का फिजियो जो है उनका पॉजिटिव होना लगातार, और कहीं ना कहीं इस तरीके से एक कह सकते हैं कि कोविड के साय के बीच दिल्ली कैपिटल्स की टीम पूरी की पूरी तरीके से बच गई थी। लेकिन अब आपको बता दें कि जो अपडेट्स हम आपको पहले भी दे चुके हैं कि दिल्ली और जो पंजाब के बीच मुकाबला होने वाला है वो अब पुणे में ना होकर मुंबई में ही खेला जाएगा। पहली बात ये थी। दूसरी बात कि पंजाब किंग्स के कप्तान, जी हां, जिस तरीके से कप्तानी की जिम्मेदारी mayank agarwal को मिली थी, पिछले मुकाबले में mayank agarwal सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ नहीं खेले थे और उस मुकाबले में शिखर धवन ने कप्तानी की थी, जो कि पहले सनराइजर्स हैदराबाद के साथ खेल चुके हैं। तो अपने ही पुरानी टीम के खिलाफ शिखर धवन की कप्तानी आ, हमने देखी, लेकिन कहीं ना कहीं मुकाबला जो है उसमें आपको देखने को मिला था कि पंजाब किंग्स ने जो है वो मुकाबला गंवाया था और सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने जीत हासिल की थी। तो कुल सात विकेट से जीत जो है वो हासिल की थी सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने। लेकिन अब जो मुकाबला है दिल्ली बनाम पंजाब के बीच में, उसमें mayank agarwal को लेकर लगातार फैंस से इंतजार कर रहे हैं कि आज का मुकाबला mayank agarwal खेलेंगे नहीं। इसके पहले आपको बता दें कि नंबर सात और नंबर आठ के बीच आज मुकाबला, यानी पॉइंट्स टेबल में नंबर सात पे पंजाब किंग्स की टीम है और नंबर आठ पे दिल्ली कैपिटल्स की टीम है। तो पॉइंट्स टेबल पे उतार चढ़ाव होंगे। अगर आज के मुकाबले में पहले तो था कि ये मुकाबला होगा या नहीं होगा, क्योंकि मुकाबला पुणे में होने की जगह पुणे में ना होकर अब मुंबई में हो रहा है, और अगर इस तरीके से अगर मैच रिशेड्यूल होता या किसी कारणवश से मैच नहीं होता तो आईपीएल के नियम के अनुसार सामने वाली टीम को यानी पंजाब की टीम को दो अंकों का फायदा यूं ही हो जाता। लेकिन आज मुकाबला होगा, पंजाब बनाम दिल्ली कैपिटल्स के बीच मुकाबला होगा और कप्तान के तौर पे mayank agarwal आज के मुकाबले में खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। आ, पिछला मुकाबला नहीं खेला तो उन्होंने क्योंकि उनके अंगूठे पर टो में चोट लगी थी और जिस कारण से वो सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ वो मुकाबला नहीं खेले थे। लेकिन आ, जो अपडेट आई है उनके फिटनेस को लेकर, लगातार नेट्स पे भी पसीना बहाते हुए mayank agarwal दिख रहे हैं और कहीं ना कहीं आज दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ जो संभवतः ये जो खबर आ रही है कि mayank agarwal आज का मुकाबला खेलेंगे, और अगर मुकाबला खेलेंगे तो कहीं ना कहीं नेट्स पे पसीना बाहर है तो मैदान पर भी इस पसीने का जो कह सकते हैं जो मेहनत का जो फल है वो दिखना चाहिए, क्योंकि पंजाब की टीम जो है वो सातवें पायदान पर अभी आईपीएल के सीजन में। आज के मुकाबले में अगर पंजाब की टीम जीतती है तो कहीं ना कहीं कप्तानी पारी की उम्मीद जरूर होगी कप्तान mayank agarwal से, और साथ ही साथ mayank agarwal के कंधे पे जिम्मेदारी जरूर होगी कि mayank agarwal अपनी टीम को आईपीएल के पॉइंट्स टेबल में ऊपर के मैदान पर लेकर आगे बढ़े। तो देखना होगा आज के मुकाबले में किस तरीके का प्रदर्शन रहता है mayank agarwal का। जो खबर आ रही है, जो अपडेट्स है हमारे पास, उसमें आज के मुकाबले में mayank agarwal कप्तानी करते हुए दिखाई देंगे और इस कारण से फैंस उनसे कप्तानी पारी की भी उम्मीद करते हैं। हम भी करते हैं कि mayank agarwal जिस तरीके से उनको कप्तानी की जिम्मेदारी मिली आईपीएल के मेगा ऑक्शन के बाद, जिस तरीके से पंजाब की टीम अपने कप्तान को तलाश रही थी, शिखर धवन हालांकि उस लिस्ट में थे, लेकिन उनके उनको पछाड़ते हुए जिस तरीके से mayank agarwal ने कप्तान की जिम्मेदारी संभाली, कप्तान की जिम्मेदारी उन्हें सौंपी गई, उसके बाद अब देखना होगा कि आज के मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ क्या कुछ रणनीति जो है वो रहती है पंजाब की टीम की, और आज का मुकाबला क्या जीत के साथ कप्तान mayank agarwal वापसी करेंगे या फिर दिल्ली कैपिटल्स जीतकर अंक तालिका में पंजाब के ऊपर बढ़ेगी। तो मुकाबला बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। आप प्लीज अगर आपको आ, आपको क्या लगता है आज के मुकाबले को लेकर कि पंजाब और दिल्ली के बीच में अगर मुकाबला आज होगा तो कौन सी टीम किस पे भारी पड़ सकती है और कप्तान mayank agarwal से आपको क्या कुछ उम्मीद है, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर वीडियोज अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।